एक बार मा पार्वती कैलाश पर भ्रमन कर रही थी तब ही उनकी नजर प्रित्वी लोग पर पड़ी सेट जी ये माल गाड़ी में से उतार दिया है ये ले तिरे आज की कमाई के 200 रुपाई पूरा दिन मेहनत करके सिर्फ ये 200 रुपाई ही कमाई हुई है अब इसमें से 50 रुपाई दूद के 50 रुपाई सबजी के बाकी बचे 100 रुपाई जो पूरे 3 दिन चलाने हैं आह ये हो गए पूरे 50,000 रुपाई इन्हें तिजोरी में रख देता हूँ नहीं भाईया ये बहुत महंगी साड़ी है कोई सस्ती सी दिखा दो हाँ ये 1500 रुपाई वाली ठीक है भाईया ये तीनो साड़ी पैक कर दो ये लो 5000 रुपाई मा पार्वती गरीब और अमीर दोनों को देख रही थी आखिर जिसे जो चाहिए उसे मिलता नहीं और जिसके पास पहले से हो उसे और मिल जाता है इस प्रश्ण का उत्तर तो महादेव ही दे सकते हैं धर्थी का ये नजारा देख कर मा पार्वती भगवान शंकर के पास जा महादेव मैंने देखा है कि धर्थी पर जो व्यक्ति पहले से ही गरीब और दुखी है उसे और जादा दुख मिलता है और जो सुख में है आप उसे दुख नहीं देते ऐसा क्यों भगवन ये आपकी कौन सी लीला है देवी पार्वती इस बात का उत्तर जानने के लिए आपको हमारे साथ धर्थी पर चल कर वहां के प्राणियों का हाल चाल जानना होगा वहीं इस प्रश्न का उत्तर आपको प्राप्त होगा भगवान शिव के कहे अनुसार कुछ समय बाद मा पार्वती उनके साथ म्रत्य रोट में प्राणियों का हाल चाल जानने के लिए चल पड़ी तब ही रास्ते में उन्हें गरीब पती-पत्नी जाते दिखाई दिये और मिला कुछ समझ नहीं आ रहा हमारी गरीबी के दिन कब दूर होंगे वो चंदन ने फिर एक नई जमीन खरीद ली सबका भाग्य एकसा नहीं होता है जी उसके भाग्य में अमीर बनना लिखा है हमारी में नहीं भगवान की इच्छा होगी तो हम भी अमीर बन जाएंगे पता नहीं कौन से पिछले जन्मों के कर्मों की सजा भुगतनी पड़ रही है नजाने कौन से बुरे पाप किये थे हे महादेव आप इन दोनों पति पत्णी को कुछी पलों में अमीर बना सकते हैं मेरे कहने पर आप इने अमीर बना दीजे ये पिचारिक कितने दुखी है देवी पार्वती इन दोनों के भागे में अभी अमीर बनना नहीं लिखा है महादेव जब हम इने धन दे देंगे तो इनकी गरी भी दूर हो जाएगी फिर ये भी अमीर और सुखी हो जाएगे खृप्या करके आप इनकी मदद कीजे प्रभू देवी पार्वती मैं तुम्हारी इच्छा नुसार इन्हें धन प्रदान कर देता हूं पर उसका मिलना या ना मिलना कर्मों पर निर्भर करता है पार्वती जी के कहने पर भगवान शिव ने सोने की अशर्फियों से भरी एक पूटली उस रास्ते में डाल दी पूटली से कुछ दूरी पर उर्मिला के नजर गुजरते हुए एक अंधे व्यक्ती पर पड़ी सुनो जी हम तो गरीब है इसलिए दुखी है पर ये सामने व्यक्ती तो नेत्रहीन है एक बात समझ नहीं आई ये नेत्रहीन लोग कैसे जीवन व्यतीत करते होंगे हाँ बड़ी मुश्किल होती होगी उर्मिला इन बेचारे नेत्रहीन लोगों को चलो आज हम भी अंधों की तरह चल कर देखते हैं देखें ये कैसे जीवन जीते हैं उर्मिला और सुरज आखे बंद कर एक दूजे का हाथ थामे चलने लगे सोने की अशर्फियों की पोटली रास्ते में ही पड़ी रह गे और वे दोनों करीब से गुजर गए भगवान शेव बोले देखा देवी पार्वती इनके भाग्य में अभी गरीवी ही लिखी है हम कुछ दिन धर्ती पर ही रहेंगी यहां मनुष्य रूप में रहकर मैं तुम्हारे मन की सभी शंकाओं को दूर करना चाता हूँ भगवान शेव और देवी पार्वती ने मनुष्य का रूप धारण किया और पती-पत्नी के रूप में एक गाउं के पास डेरा जमाया शाम की समय देवी पार्वती भगवान शेव से बोली स्वामी मैं रसोई की तैयारी शुरू करती हूँ यहां पृत्वी लोग में यदि हम रहने आही चुके हैं तो हमें भोजन की भी व्यवस्था करनी होगी मैं चूलह बनाने की तैयारी करती हूँ आप तब तक भोजन बनाने की सामगरे ले आए मा पार्वती चूलह बनाने के लिए बाहर से इटे लेने गए चूलह बनाने के लिए मुझे इटों की जरुरत है ये एक जरजर और टूटा मकान दिखाई दे रहा है इसकी इटे मेरे काम आजाएंगे यही ले लेती हो चूलह तो तयार कर लिया महादेव आते ही होंगे अरे आप आगे ये देखिए मैंने चूलह तयार कर लिया पर आप खाले हाथ क्यों लोटा है स्वामी भोजन केसे बनेगा देवी पार्वती आप सामगरे की कोई आवशक्ता नहीं है क्योंकि जिस प्रश्ण का उत्तर ढूणने के लिए आप आई थी वो आपको स्वैम मिल गया मैं कुछ समझी नहीं स्वामी मेरे प्रश्ण का उत्तर मेरे समक्षी है हाँ देवी पार्वती आप यही जानना चाहती है न कि इस प्रित्वी पर क्यों गरीब लोग ज्यादा परिशान होते रहते हैं अच्छा ये बताईए आप इस चूले को बनाने के लिए इटे कहां से लेकर आई हो प्रभू इस गाउं में बहुत से ऐसे घर भी है जिनका रखरखाव सही धंग से नहीं हो रहा है उन पुराने घरों की जरजर हो चुकी दिवारों में से मैं इटे निकाल कर ले आई इसका मतलब जो घर पहले से खराब थे आपने उन्हें और खराब कर दिया जबकि आप मजबूत घरों की दिवारों से भी तो इटे ला सकती थी प्रभू जो घर अच्छे और सुन्दर दिख रहे थे उस घर के लोगों ने अपने घरों का रख रखाव बहुत अच्छी तरह किया है ऐसे में उन सुन्दर घरों को बिगारना मुझे उचित नहीं लगा देवी पारवती कुछ दिन पहले पूछे आपके प्रश्ण का उत्तर भी यही है जिन लोगों ने अपने जीवन को अच्छे कर्मों से सुन्दर बना रखा है उन्हें दुख कैसे हो सकता है इस संसार में हर मनुश्य अपने कर्मों का ही फल पाता है सब के पास सब कुछ नहीं होता मनुश्य के पिछले जन्मों का कर्म उसे इस जन्म में भुगत नहीं पड़ता है और यदि वो अपने इस जन्म और आने वाले अन्य जन्मों को सुखी बनाना चाहता है तो हमें सदै भी पुर्णे कारे करते रहना चाहिए ताकि हमारे कर्म उसमें जुडते रहे आपको ग्यात है वो मार्ग में उस तिन एक नेत्रहीन व्यक्ति हाँ स्वामी मुझे ग्यात है वो देखिये देवी पार्वती उसके पास धन दौलत एशो आराम की कोई कमी नहीं है परंतो उसके आखों का इलाज नामुम्किन है ये उसके पिछले जन्म के कर्मों से जुड़ा है उसने पिछले जन्म में जानभूच कर किसी निर्दोष की आखों की रोष्णी छीन ली थी इसलिए ये इस जन्म में नेत्रहीन हो गया पर इसके कुछ पुर्ण्य कारें की वजह से ये अमीर बना और वो गरीब पति पत्नी स्वामी? देवी वो दोनों पिछले जन्म में एक कंजूस अमीर सेट से ठानी थे जो कभी भी कोई दान पुर्णय नहीं करते थे इसलिए इस जन्म में उन्हें गरीबी और दुख मिला पर इन दोनों के अच्छे कर्म इनका आगे का जीवन सुखी बना सकते हैं इस पृत्वी पर कोई भी मनुष्य पूरी तरह से सुखी नहीं है देवी हर मनुष्य के पास कोई न कोई दुख और समस्या है मुझे उत्तर मिल गया है स्वामी इस पृत्वी पर सुख पूर्वक जीवन यापन करने के लिए मनुष्य को अपने द्वारा अच्छे कर्म करने चाहिए ताकि उसे उसके पिछले बुरे कर्मों का फल न भुगतना पड़े और फिर अपने प्रश्नों का उत्तर पाकर देवी पार्वती भगवान शंकर के साथ अपने रूप में आकर कैलाश वापस लौट गई